हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए प्लास्टर के ऊपर वीडियो लेकर आए हैं। इसमें हम आपको कच्चे प्लास्टर, पक्के प्लास्टर के बारे में पूर्ण जानकारी देंगे। यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य के लिए बनाई गई है। कृपया वीडियो देखकर घर पर उपचार ना करें। किसी भी प्रकार का फ्रैक्चर होने पर नज़दीकी स्वास्थ्य कर्मी से संपर्क करें। विभिन्न फ्रैक्चर के पैटर्न अलग अलग होते हैं एवं उनके आधार पर लगने वाले प्लास्टर भी अलग अलग होते हैं। तो कृपया फ्रैक्चर होने पर नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र पर जाएँ और अपना इलाज कराएँ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम आपके लिए हड्डी में फ्रैक्चर हो जाने पर लगने वाले प्लास्टर पर वीडियो लेकर आए हैं। आपने देखा होगा कि फ्रैक्चर हो जाने पर डॉक्टर सबसे पहले प्लास्टर लगाते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि प्लास्टर क्या होता है, इसे कैसे लगाते हैं, प्लास्टर लगने के बाद क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। हड्डी के फ्रैक्चर होने पर लगने वाले प्लास्टर मुख्यतः दो प्रकार का होता है। पहला प्लास्टर ऑफ पेरिस, जो कि सफ़ेद रंग का होता है, जो चूने जैसा होता है। दूसरा फाइबर का बना होता है, जो रंग बिरंगा होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसको हम जिप्सम भी कहते हैं, इसकी कीमत कम होती है और काटने में आसानी होती है, लेकिन वजनदार होता है। दूसरी तरफ फाइबर प्लास्टर वजन में हल्के होते हैं, लेकिन कीमत ज़्यादा होती है। फ्रैक्चर में लगने वाला प्लास्टर, जिसको प्लास्टर ऑफ पेरिस भी बोलते हैं, इसका chemical formula C S O four half H two होता है, जिसको कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट कहते हैं। यह एक महीन पाउडर में बनता है, जिसको बैंडेज के ऊपर लपेट दिया जाता है। इस तरह मार्केट में जो आपको पैकेट मिलता है वो बैंडेज के ऊपर लगा हुआ प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है किस तरीके से बैंडेज के ऊपर प्लास्टर ऑफ पेरिस महीन पाउडर के रूप में लगा हुआ है। प्लास्टर लगने के फ़ायदे। नंबर एक, फ्रैक्चर के सिरे नुकीले होते हैं। अगर फ्रैक्चर को सपोर्ट नहीं दिया जाएगा तो ये नुकीले सिरे हड्डी के पास से निकलने वाली नसों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। नंबर दो, प्लास्टर से निकलने वाली गर्मी से मरीज़ के फ्रैक्चर की सिकाई होती है, जिससे मरीज़ को आराम मिलता है। प्लास्टर को फ्रैक्चर बिठाने के बाद लगाया जाता है। प्लास्टर लगने के बाद फ्रैक्चर बैठी हुई अवस्था में ही रहता है, जिससे हड्डी टेढ़ी मेढ़ी नहीं जुड़ती और अगर ऑपरेशन करने की ज़रूरत पड़ती है तो सर्जन को ऑपरेशन में ज़्यादा कठिनाई नहीं होती है। फ्रैक्चर को हो जाने के बाद राइस प्रोटोकॉल फॉलो करते हैं, जिसमें कि R for rest, I for immobilization, C for compression, E for elevation. Plaster लगने के साथ ही ये चारों काम सहज तरीके से हो जाते हैं। Fibre plaster synthetic fibre glass के बने होते हैं, जो हल्के होते हैं और वाटर प्रूफ होते हैं, मतलब प्लास्टर के अंदर पानी नहीं जाता है और त्वचा गीली नहीं होती है। इनका एक फ़ायदा और होता है कि ये ट्रांसपेरेंट होते हैं, जिससे कि प्लास्टर के साथ एक्सरे करने पर फ्रैक्चर अच्छे से दिखता है और अच्छे से पता चल जाता है कि हड्डी जुड़ी है या नहीं।
आपको चित्र में दिखाया गया है फाइबर प्लास्टर के। प्लास्टर की बेसिक जानकारी के बाद हम आपको बताएँगे कि विभिन्न हड्डियों में फ्रैक्चर में प्लास्टर कैसे लगाते हैं, उनकी पोजीशन क्या होती है और मरीज को क्या सलाह दी जाती है। आइए जानते हैं। सबसे पहले हम शुरू करते हैं हाथ के फ्रैक्चर से। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हाथ में कौन-कौन सी हड्डियाँ होती हैं और उनका फ्रैक्चर दिखता कैसे है।
आगे आने वाली
स्लाइड में अलग-अलग हड्डी फ्रैक्चर के अलग-अलग प्लास्टर बताए जाएंगे। ह्यूमरस बोन के बारे में बात करते हैं। ह्यूमरस हड्डी आपकी भुजाओं में होती है और इसके फ्रैक्चर में लगने वाले प्लास्टर को ह्यू स्लैब कहते हैं। यह स्लैब मरीज के कंधे से स्टार्ट होता है और कोहनी से घूमकर मरीज की एक्सिला से चार उंगली नीचे तक ख़त्म होता है। फोटो में आपको जैसे कि ह्यूमरस बोन का फ्रैक्चर दिखाया गया है एवं यू स्लैब के का फोटो दिखाया गया है। प्लास्टर लगने के बाद मरीज को कुछ सावधानी बरतना रहती हैं, जैसे कि प्लास्टर वाले हाथ की उंगलियों को चलाते रहना है जिससे कि हाथ में सूजन ना आए। प्लास्टर वाले हाथ को हमेशा स्लिंग के जरिए गर्दन से लटका के रखना होता है। सोते समय मरीज के पेट पर तकिया रख देना है और उसके ऊपर प्लास्टर वाले हाथ को रखना है, जिससे कि तकिए का सहारा मिल जाए और हाथ ज़्यादा हिले नहीं। दूसरा हम बात करते हैं रेडियस एवं अल्ना हड्डी के बारे में। रेडियस एवं अल्ना हड्डी आपके कोहनी से लेकर कलाई तक दो हड्डी होती हैं। ये दोनों हड्डियाँ या तो अलग-अलग या एक साथ फ्रैक्चर होती हैं, तो दोनों कंडीशन में अबव एल्बो स्लैब लगाते हैं। यह स्लैब मरीज के नकल से लेके मिड आर्म तक लगता है। स्लैब को हमेशा डोर्सम यानी कि पीछे की तरफ से लगाते हैं, क्योंकि आगे की तरफ से त्वचा के जलने का खतरा रहता है। कोहनी को 90 डिग्री पर मोड़ के स्लैब लगाते हैं, जिससे कि कोहनी से निकलने वाली नसों में ज़्यादा टेंशन ना आए। हाथ में उंगलियों को फ्री रखा जाता है, जिससे कि मरीज उंगलियों को आसानी से चला सके। जिस इस फोटो में आपको रेडियस एवं अल्ना का फ्रैक्चर दिखाया गया है। अगले फोटो में आपको स्लैब के दिखाया गया है। यू स्लैब की तरह एबव एल्बो स्लैब में सावधानी रखना होती है। स्लैब को स्लिंग के जरिए गर्दन से लटकाना रहता है। हाथ की उंगलियां चलाते रहना है और सोते समय पेट और स्लैब के बीच में तकिया लगा के रखना है, जिससे कि हाथ में सूजन ना आए। तीसरे फ्रैक्चर है डिस्टल इंड रेडियस। रेडियस हड्डी का वह भाग जो कलाई के पास रहता है उसको डिस्टल इंड रेडियस कहते हैं। इसमें फ्रैक्चर अगर जॉइंट से बाहर होता है तो उसे कोलीज या स्मिथ फ्रैक्चर कहते हैं और अगर जॉइंट के अंदर होता है तो उसे वार्टन फ्रैक्चर कहते हैं। जैसे कि डिस्टल एंड रेडियस का फ्रैक्चर चित्र में आपको दिखाया गया है।
डिस्टल एंड रेडियस के फ्रैक्चर में स्लैब नकल से लेके कोहनी के नीचे तक लगाते हैं, जिसको बिलो एल्बो स्लैब कहते हैं। दोस्तों, स्लैब लगाने से पहले फ्रैक्चर को रिड्यूस करना होता है, जिसको आम भाषा में फ्रैक्चर को बिठाना बोलते हैं। आने वाली स्लाइड में हम देखेंगे कि फ्रैक्चर को कैसे बिठाते हैं और स्लैब किस पोजीशन में लगाया जाता है। जैसे कि आपको चित्र में दिखाया गया है फ्रैक्चर को कैसे बिठाते हैं एवं अगले चित्र में दिखाया गया है किस पोजीशन में स्लैब लगाते हैं। अगले फ्रैक्चर है सुप्राकॉन्डाइलर ह्यूमरस फ्रैक्चर। यह फ्रैक्चर बच्चों में होने वाला कॉमन फ्रैक्चर है। सुप्राकॉन्डाइलर ह्यूमरस हमारी कोहनी के पास ऊपर की तरफ होता है। जब ये फ्रैक्चर होता है तो तुरंत ही बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाना रहता है, क्योंकि जहाँ से ये फ्रैक्चर होता है वहाँ खून की और हाथ को चलाने वाली नसें निकलती हैं, जिससे उनकी इंजरी होने की संभावना रहती है। जैसे कि आपको सुप्राकॉन्डाइलर ह्यूमरस के बारे में दिखाया गया है चित्र में एवं उसके फ्रैक्चर के बारे में दिखाया गया है। आइए इसके ट्रीटमेंट के बारे में जानकारी लेते हैं। जैसा कि चित्र में दिखाया है कि सुप्राकॉन्डाइलर ह्यूमरस फ्रैक्चर में स्लैब मिड आर्म से लेकर नकल तक लगाया जाता है और कोहनी को 90 डिग्री पर मोड़ के रखा जाता है। बाकी सावधानी में हाथ की उंगली यहाँ चलाते रहना चाहिए, हाथों को स्लिंग से लटकते रहना चाहिए और सोते समय हाथ और पेट के बीच तकिया रखना चाहिए। अगला फ्रैक्चर है ओलेक्रोनॉन फ्रैक्चर। ओलेक्रोनॉन हमारी अल्ना हड्डी का वह हिस्सा होता है जो कि कोहनी में होता है और कोहनी के जॉइंट की मूवमेंट में हिस्सा लेता है। कोहनी को मोड़ने के बाद पीछे की तरफ जो ऊपरा हिस्सा होता है वही ओलेक्रोनॉन कहलाता है। इसमें फ्रैक्चर सामान्यतः कोहनी के बल गिरने से होता है। चित्र में आपको ओलेक्रोनॉन दिखाया गया है। एवं अगले चित्र में उसके फ्रैक्चर के बारे में बताया गया है। ओलेक्रोनॉन फ्रैक्चर में भी एबव एल्बो स्लैब लगाते हैं और स्लैब लगने के बाद की सावधानी भी वही रहती है, जैसे कि उंगलियों को चलाते रहना, स्लैब वाले हाथ को स्लिंग दे के रखना और सोते समय हाथ और पेट के बीच तकिया लगा के रखना, जिससे कि हाथ में सूजन ना आए। अगला फ्रैक्चर है फर्स्ट मेटाकार्पल बोन फ्रैक्चर। इसका मतलब है कि हाथ के अंगूठे में फ्रैक्चर, अंगूठे के फ्रैक्चर में लगने वाले स्लैब को थंब स्पाइका कहते हैं। इसमें प्लास्टर हाथ के पंजे के साथ साथ अंगूठे को भी सपोर्ट करता है और इससे पंजे के आगे की तरफ से लगाते हैं। जैसे कि आपको चित्र में दिखाया गया है फर्स्ट मेटाकार्पल।
अगला फ्रैक्चर है metacarpal bone fracture. Metacarpal bone हाथ की उंगलियों और कलाई के बीच होती हैं। इनके फ्रैक्चर में लगने वाले स्लैब को कॉकअप स्लैब कहते हैं। चारों मेटाकार्पल के फ्रैक्चर में लगने वाला स्लैब लगभग एक ही तरह का होता है। चित्र में मेटाकार्पल बोन की पोजीशन के बारे में बताया गया है एवं अगले चित्र में आपको स्लैब के बारे में बताया गया है। हाथों की दो से लेकर पाँच तक की उंगलियों के सिर फ्रैक्चर में सामान्यतः स्लैब नहीं लगाते हैं। फ्रैक्चर वाली उंगली को नॉर्मल वाली उंगली के साथ टैप से चिपका दिया जाता है, जिसको बडी स्ट्रैपिंग कहते हैं। लेकिन अस्थिर फ्रैक्चर जिसमें ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है, उसके कॉकअप स्लैब लगाते हैं, जिसमें उंगलियों के सिरे तक प्लास्टर लगाना रहता है। चित्र में आपको फ्रैक्चर दिखाया गया है एवं बडी स्ट्रैपिंग के दिखाया गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने आपको अपर लिम्ब के फ्रैक्चर, उसमें लगने वाले विभिन्न प्रकार के प्लास्टर एवं साथ में रखने वाली सावधानियाँ बताई हैं। आगे आने वाली वीडियो में पैरों के फ्रैक्चर, उसमें लगने वाले ट्रैक्शन एवं प्लास्टर के बारे में बताएँगे एवं विभिन्न प्लास्टर को लगाते कैसे हैं उसकी वीडियो भी आप तक लाएँगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में आ जाए और नई वीडियो आप देख सकें। यह जानकारी दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।